ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। वायर ऑफ लेंथ, आपने ये क्वेश्चन क्लास में कर रखा है, मैंने अच्छे से कराया था ये, और ये iit mains में कई बार आ भी चुका है। और जो छत्तीस है दो पीस में काटा है, एक से स्क्वायर बना है, एक से आपका सर्कल बना है। तो एक बच्चों लंबाई जो है वो ए मान लो और बाकी कितनी हो जाएगी छत्तीस माइनस ए। बच्चों किसी से आप स्क्वायर बना लो, जैसे इससे बना लो आप वो क्या कहते हैं अपना सर्कल, तो ये कितना आ जाएगा टू पाई आर, और इससे स्क्वायर बना लो तो थर्टी सिक्स माइनस ए कितना आ जाएगा आपका फोर अल्फा। ठीक है, अब बच्चों क्या पूछा है इसने, sum of the areas, area कितना आएगा पाई आर स्क्वायर। बच्चों पाई आर, आर का वैल्यू कितना आ रहा है ए बाई टू पाई, ये आपका पाई आर स्क्वायर, ठीक है, प्लस अल्फा स्क्वायर है ना, वो आ रहा है thirty six minus A by four का स्क्वायर है ना। ये बच्चों आपका एरिया फंक्शन है जो कि ए पर डिपेंड कर रहा है इस तरह से। बच्चों सबसे पहला थॉट ये आना चाहिए आपको कि आपको अपवर्ड फेसिंग पैराबोला दिख रहा है, यहाँ पर क्वाड्रेटिक ही नहीं बन रहा है और लीडिंग कोफिशिएंट पॉजिटिव है। तो अपवर्ड फेसिंग पैराबोला का अगर उसने पूछा है मिनिमम तो वो एक ही जगह आएगा, ठीक है ना, और वो कहाँ आएगा minus B by two A पर। तो वैल्यू अपन निकाल सकते हैं ना सरकमफ्रेंस ऑफ the circle, पर उसके लिए अपने को थोड़ा सा इसको अच्छे से लिखना पड़ेगा। तो ये आ रहा है बच्चों ए स्क्वायर, ए स्क्वायर, या डिफ्रेंशिएट कर दूं इसको, चलो अभी पहले लिख लेते हैं A square by four pi square, four pi sorry, ठीक है बच्चों। यहाँ पर, यहाँ पर nine minus A by four का स्क्वायर, ठीक है, ऐसे लिख लिया। चलो डिफ्रेंशिएट ही कर देता हूँ, है ना, थोड़ा डिफ्रेंशिएशन की प्रैक्टिस हो जाएगी। बच्चों कितना आ जाएगा ए अपॉन टू पाई है ना, और माइनस बच्चों twice of nine minus A by four, ठीक है बच्चों nine minus A by four, और फिर बच्चों थीटा स्क्वायर का टू थीटा और फिर अब अंदर का डेट तो माइनस वन बाई फोर आ रहा है, तो आ जाएगा माइनस वन बाई फोर, और इसको बच्चों अपन ने कर दिया जीरो, ठीक है भाई, इसको अपन ने जीरो कर दिया। तो बच्चों यहाँ पर ये टू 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 कट जाएगा, ठीक है बच्चों, ये आ रहा है ए बाय पाई, ठीक है, इज इक्वल टू बच्चों माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, तो ये आएगा A by four minus nine, ठीक है ना, ऐसा आ रहा है भाई। अब यहाँ से लिख लेते हैं अपन, ठीक है, तो नेगेटिव आ गया तो कुछ चक्कर पड़ रहा है क्या, थीटा स्क्वायर का two theta two into this, अच्छा यहाँ प्लस था ना एक्चुअली, तो यहाँ पर ऐसा है ना, तो ठीक है, बाकी तो सब ठीक है, प्लस था और सब सही है, ठीक है बच्चों। ए बाय फोर कितना आ जाएगा, फोर प्लस पाई, ठीक है, into A upon four pi, ठीक है, इज इक्वल टू कितना आ रहा है, नाइन आ रहा है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर आपका ए का वैल्यू आ रहा है आपका thirty six pi, thirty six pi upon four plus pi, ठीक है, thirty six pi upon four plus pi, ठीक, ओके। आगे बढ़ते हैं। अब इसने पूछा है बच्चों कि circumference of the circle is K, circle का सरकमफ्रेंस यानी कि टू पाई आर पूछा है, तो इसको टू पाई से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, टू पाई आर. अच्छा यही है circumference of the circle two pi r, और ए का वैल्यू मैंने निकाला है तो यही आ रहा है बच्चों। इसको मल्टीप्लाई करना है four plus pi upon pi से, इसको मल्टीप्लाई करना है फोर प्लस पाई अपॉन पाई से, तो फोर प्लस पाई पाई कट जाएगा, पाई पाई कट जाएगा बच्चों। आंसर छत्तीस आ रहा है बच्चों, है ना, thirty six is the answer.